Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं क्लास टेंथ की polity का चैप्टर नंबर टू, केंद्र सरकार। तो हमने लोकतंत्र का चैप्टर कंप्लीट किया सिलेबस के अकॉर्डिंग। बिल्कुल फर्स्ट टॉपिक आपका लोकतंत्र, उसके बाद केंद्र सरकार, राज्य सरकार, न्यायपालिका और उसके बाद स्थानीय स्वशासन यानी पंचायती राज व्यवस्था। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग यदि देखें तो ये जो चैप्टर्स हैं ये बिल्कुल नोट्स के रूप में ही आपके काम आएंगे। एक एक पॉइंट जो है ये बिल्कुल नोट्स के रूप में ही काम करता है। तो बहुत ही अच्छे से आपको समझना है। कोई भी आपका एग्जाम हो जहां आपके केंद्र सरकार टॉपिक दिया हो तो वहां ये टॉपिक इसमें से प्रश्न जो है वो आएंगे ही। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, सरकार का क्या अर्थ है? सरकार का क्या अर्थ है कि एक अमूर्त और अदृश्य संस्था होती है, इसे मूर्त रूप प्रदान करने वाली संस्था को ही सरकार कहा जाता है। सरकार के प्रमुख तीन अंग कौन से हैं? तो लास्ट क्लासेस में हमने सिक्स, सेवन्थ, एट्थ में हमने देखा है कि सरकार के तीन अंग होते हैं, वो है व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। व्यवस्थापिका जिसका काम होता है कानून बनाना, कार्यपालिका जिसका काम होता है कि उन कानूनों को लागू करना, और न्यायपालिका जो कि हमारी स्वतंत्र होती है, निष्पक्ष होती है। सरकार के तीन अंग हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। नेक्स्ट, व्यवस्थापिका का गठन कितने स्तर पर होता है? व्यवस्थापिका का गठन कितने स्तर पर होता है? तो देखिए सभी कुछ आपको पता है क्योंकि हम पिछली जो क्लासेस में कर चुके हैं वहां हम सभी चीज पढ़ चुके हैं, लेकिन क्वेश्चन की जो लैंग्वेज है वो थोड़ी सी बदल जाएगी अब, जो कि आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग होगी। एग्जाम में इसी तरीके के प्रश्न पूछे जाएंगे। अब देखिए व्यवस्थापिका का गठन कितने स्तर पर होता है, तो ये आंसर आपको आता है, लेकिन इसकी जो भाषा है वो बदल गई है। व्यवस्थापिका का गठन जो है वो दो स्तर पर होता है, एक तो केंद्र स्तर पर और राज्य स्तर पर, संघीय व्यवस्थापिका और राज्य व्यवस्थापिका जिसे कहते हैं। क्वेश्चन फोर, संविधान में संघीय व्यवस्थापिका को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? संसद कहा जाता है। संविधान में संघीय व्यवस्थापिका यानी केंद्र व्यवस्थापिका को क्या कहा जाता है? संसद कहा जाता है, जिसमें राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा ये तीन प्रमुख अंग इसके माने जाते हैं। ठीक है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन फाइव, संविधान के किस अनुच्छेद में व्यवस्था की गई है कि संघ की एक संसद होगी? देखिए बिल्कुल ये शब्द जो हैं बिल्कुल ऐसे ही आपको याद करने होंगे। कौन सा अनुच्छेद है जिसमें कहा गया है कि संघ की एक संसद होगी? अनुच्छेद 79। अनुच्छेद 79 में कहा है कि संघ की एक संसद होगी। तो देखिए कुछ अनुच्छेद जो हैं वो आपको याद नहीं होते हैं, लेकिन जो अनुच्छेद हम यहाँ इस चैप्टर में पढ़ेंगे उनको तो आपको याद ही करना पड़ेगा, क्योंकि आपके एग्जाम में इन बुक से ही क्वेश्चन आते हैं। तो सभी अनुच्छेदों को याद करना पॉसिबल भी नहीं हो पाता है। तो इसीलिए क्वेश्चन में की लैंग्वेज के द्वारा ही आप अनुच्छेद याद करेंगे, जिससे कि आपको वो चीज़ समझ में भी आएगी और अनुच्छेद इसी तरीके से याद आप हो जाएँगी। चलिए क्वेश्चन सिक्स है, संसद का निर्माण किनसे मिलकर होता है? संसद का निर्माण किनसे मिलकर होता है? तो संसद का निर्माण होता है राष्ट्रपति और दो सदन, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर होता है। लोकसभा संसद का कैसा सदन है? लोकसभा संसद का कैसा सदन है? तो यह एक तो प्रथम सदन है, निम्न सदन है क्योंकि उच्च सदन राज्यसभा है, और यह क्या है? लोकप्रिय सदन है क्योंकि जनता जो है वो प्रत्यक्ष रूप से यहाँ पर मत देती है और अपने जो प्रतिनिधि जो है वो चुनकर यहाँ भेजती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, लोकसभा के सदस्य कैसे निर्वाचित होते हैं? तो लोकसभा के सदस्य जो हैं वो कैसे निर्वाचित होते हैं? यह प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा वयस्क मताधिकार से होते हैं। वयस्क मताधिकार यानी कि जो जिनकी 18 वर्ष से अधिक उम्र होती है वो अपना मत देते हैं, वो जनता जो है वो अपना मत देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन, मूल संविधान में लोकसभा के सदस्यों की संख्या संख्या कितनी थी? देखिए पूछा क्या है, मूल संविधान में जब संविधान बना था उस समय लोकसभा के सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो इसका आंसर है 500 सदस्य। याद रखने हैं कितना, 500 सदस्य। लेकिन यदि अब पूछा जाए तो लोकसभा में सदस्यों की जो अधिकतम संख्या है वो 550 है। वर्तमान में कितनी है? 550। इससे पहले पाँच थी, लेकिन दो एंग्लो इंडियन जो कि अब हटा दिए गए हैं, तो अब कितनी है संख्या? 550। और मूल संविधान में 500 सदस्य थे।
लोकसभा सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या जो है वो 550 हो सकती है, जिसमें से 530 सदस्य राज्यों के निर्वाचन क्षेत्रों से होते हैं और 20 सदस्य संघीय क्षेत्रों से निर्वाचित होते हैं। तो पहले भी हम इन क्वेश्चंस जो हैं इसे कर चुके हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 11, लोकसभा के सदस्य बनने की क्या योग्यताएँ होती हैं? देखिए, पहली तो कि भारत का नागरिक हो, ये तो होना जरूरी है। उसके बाद लोकसभा का सदस्य बनने के लिए आयु 25 वर्ष से अधिक, भारत सरकार अथवा किसी राज्य सरकार के अंतर्गत लाभ के पद पर पदासीन ना हो और पागल व दिवालिया ना हो, ये सभी लोकसभा का सदस्य बनने के लिए योग्यताएँ होती हैं। यहाँ पर याद रखने वाली बात है 25 वर्ष। नेक्स्ट है लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है? लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है? तो आंसर है 5 वर्ष। क्वेश्चन नंबर 13, लोकसभा को समय से पूर्व भंग किसके द्वारा किया जा सकता है? हमें पता है लोकसभा जो है वो निम्न सदन है, क्योंकि इसे समय से पूर्व यानी 5 वर्ष होने से पहले भी भंग किया जा सकता है। तो किसके द्वारा भंग किया जा सकता है? यह राष्ट्रपति के द्वारा भंग किया जा सकता है प्रधानमंत्री के परामर्श पर। देखिए, राष्ट्रपति जो जो भी निर्णय लेते हैं उसमें जो मंत्रिपरिषद होती है, मंत्रिमंडल जो होती है, उसकी सलाह आवश्यक होती है। तो प्रधानमंत्री के परामर्श के आधार पर ही राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा को भंग किया जा सकता है। क्वेश्चन 14, लोकसभा और राज्यसभा के अधिवेशन किसके द्वारा बुलाए व स्थगित किए जाते हैं? एक वर्ड आता है बुलाना यानी आहूत करना। लोकसभा और राज्यसभा के अधिवेशन किसके द्वारा बुलाए व स्थगित किए जाते हैं? तो इसका आंसर है राष्ट्रपति द्वारा। किंतु लोकसभा की दो बैठकों में छह माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। तो जो संसद के सदन है उनके अधिवेशन किसके द्वारा बुलाए व स्थगित किए जाते हैं? राष्ट्रपति के द्वारा। क्वेश्चन 15, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार लोकसभा स्वयं ही अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का निर्वाचन करेगी? तो यह किस अनुच्छेद में है? यह है अनुच्छेद तिरानवे के अनुसार, अनुच्छेद 93 के अनुसार। इससे पहले हमने कौन सा अनुच्छेद पढ़ा था कि संविधान में 79 अनुच्छेद के अनुसार, अनुच्छेद 79 के अनुसार कि संघ की एक संसद होगी, ये हमने पढ़ा था। अब आपको याद हुआ होगा। नेक्स्ट आपको जो अनुच्छेद जो याद करना है वो है कि अनुच्छेद 93 के अनुसार लोकसभा अपने सदस्यों में से ही एक अध्यक्ष, जिसे स्पीकर कहेंगे या लोकसभा अध्यक्ष कहेंगे, और उपाध्यक्ष का निर्वाचन करती है। ये आपको दोनों अनुच्छेद जो है वो आपको याद रखने हैं। तो जो क्वेश्चन आएँगे अनुच्छेद से रिलेटेड वो तो आपको याद ही रखने हैं। संविधान के अनुसार लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को किसके द्वारा निर्धारित वेतन और भत्ते प्राप्त होते हैं? तो ये डिसाइड करता है संसद। संसद द्वारा ही निर्धारित वेतन भत्ते प्राप्त करते हैं लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। क्वेश्चन 17, लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को उनके पद से हटाने की प्रक्रिया क्या है? उनको पद से हटाने की प्रक्रिया क्या है? किसको? लोकसभा के अध्यक्ष को और उपाध्यक्ष को। इसका सही आंसर है कि लोकसभा के तत्कालीन सदस्यों जो उस समय मौजूद हैं उनके बहुमत से प्रस्ताव पास होने पर वह प्रस्ताव को पेश करने के लिए कम से कम 14 दिन पूर्व सूचना दी गई हो। तो इनको हटाने की प्रक्रिया कैसी है कि जो सदस्य होते हैं उनके बहुमत से प्रस्ताव पास होते ही लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को हटा दिया जाता है, लेकिन इसके लिए प्रस्ताव को पेश करने के लिए कम से कम 14 दिन पहले सूचना देनी होगी। क्वेश्चन 18, लोकसभा की सभी बैठकों की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? तो अध्यक्षता जो है वो कौन करेगा? लोकसभा में से ही कोई सदस्यों द्वारा कोई एक अध्यक्ष जो है वो चुना जाता है जिसे स्पीकर कहते हैं। तो वही स्पीकर, वही लोकसभा अध्यक्ष जो है वो सभी बैठकों की अध्यक्षता करते हैं। नेक्स्ट है, कौन निर्णय करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं? कौन निर्णय करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं? तो ये निर्णय करते हैं लोकसभा के अध्यक्ष। कौन करते हैं? लोकसभा के अध्यक्ष। तो आज हम यहीं तक करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका सेकंड पार्ट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.